दोस्तों, सर्दियां आ चुकी हैं और सर्दियों में स्किन की अपनी ही समस्याएं होती हैं। स्किन का रूखा होना, स्किन का बहुत ज़्यादा खुश्क दिखाई देना, स्किन पर एजिंग के साइंस आना, ओपन पोर्स का बड़ा हो जाना और हमारी स्किन का ग्लो का गायब हो जाना, टैनिंग हो जाना, सनबर्न हो जाना, ये कुछ आम समस्याएं हैं जो हम सर्दियों में फेस करते हैं। इन समस्याओं को ठीक करने के लिए हम बहुत सारे पैक्स लगाते हैं, बहुत सारी क्रीम्स लगाते हैं, बहुत सारी सीरम्स का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इन सबको करने के बावजूद भी जो ग्लो हम अपने चेहरे पर चाहते हैं वो ग्लो हमें नहीं दिखाई देता। और उसका रीज़न है क्योंकि हम कहीं ना कहीं पर ग्लो की परिभाषा को बाहर से लगाए जाने वाले कॉस्मेटिक्स में ढूंढ रहे हैं, जबकि ग्लो की परिभाषा है कि वो चीज़ जो आपको अंदर से आप खाने में इस्तेमाल करते हो और उसका पोषण आपके शरीर की हर एक कोशिका तक पहुंचता है और आपके शरीर की हर एक कोशिका जब खिल उठती है, निखर उठती है, वाइब्रेंट हो जाती है, तो आपके चेहरे पर ग्लो अपने आप आ जाता है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा WINTER SPECIAL ग्लो डाइट के बारे में। एक ऐसी डाइट जो आपको सर्दियों में मिलने वाली जो आसान चीज़ें हैं, जो हमारे घर के आसपास हमें बहुत इजीली मिल जाती हैं, उनके अंदर समाई हुई हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आप आपके आसपास मिलने वाली चीज़ों को अपने रूटीन में शामिल करके अपने स्किन के ग्लो को एनहांस कर सकें। और यकीन मानिए कि जब आप इसको अपनी डाइट में शामिल करेंगे तो आपका ग्लो सिर्फ बाहर ही नहीं दिखाई देगा या आपके चेहरे पर ही नहीं दिखाई देगा, बल्कि आपकी आंखें, आपके पूरे शरीर की स्किन, आपके बाल, आपके नाखून पूरी तरह से आपको स्वस्थ होते हुए नजर आते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि कोई भी पॉइंट आप मिस किए बगैर इसे बहुत ईजीली एंजॉय कर सकें। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक naturotherapist and skin care and hair care expert. दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं skin care, hair care, health care, personality development और हीलिंग से जुड़े टॉपिक्स के बारे में। इस चैनल पर अपलोड होने वाले वीडियोस को आपका बहुत सारा प्यार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, सर्दियों में जो चीज़ें हमें आम तौर पर मिलती हैं, जो प्रकृति माँ ने हमें दी हैं, वो डेफिनेटली ग्लो देने के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ें हैं। लेकिन उसके अलावा भी कुछ चीज़ें ऐसी होनी चाहिए जो हमारे रूटीन में 12 के 12 महीने होनी चाहिए, जिन्हें हम पूरे साल भर खाएंगे, जिससे हमारा शरीर मजबूत होगा, हमारे स्किन पे ग्लो आएगा, हमारे शरीर की जो रोग प्रतिरोधक ताकत है वो अच्छी होगी और हमारा जो पूरा स्वास्थ्य है वो बेहतर रहेगा। इसमें जो पहली जो चीज़ आती है वो आती है सीड्स की। सीड्स मतलब बीज। मैं बहुत बार अपने वीडियो के अंदर बता चुका हूं कि जो एक छोटा सा बीज है उसके अंदर देखिए पूरा पेड़ समाया हुआ होता है और इसका मतलब कि उस बीज में बहुत ताकत है और उस ताकत का इस्तेमाल अगर हम अपने शरीर को बेहतर बनाने के लिए करते हैं तो उससे अच्छी चीज तो हो ही नहीं सकती।
तो ज़रूर बीजों को अपनी डाइट में शामिल करें। विशेषकर चार बीज आपकी डाइट में ज़रूर होने चाहिए। पहला चिया सीड्स। जो चिया सीड्स हैं उसके अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं। ये आपकी स्किन को whitening, brightening and anti ageing results देते हैं। रोजाना रात को एक गिलास पानी के अंदर एक चम्मच चिया सीड्स को भिगो दें। सुबह तक ये जेली बन जाता है, सुबह तक ये थोड़ा सा फूल जाता है और इसे इसी पानी के साथ में आपको ले लेना है। अगर आप इसे और ज़्यादा इंफॉर्मेटिव और और ज़्यादा इफेक्टिव बनाना चाहते हैं तो आप इसके अंदर नींबू आधा निचोड़ करके भी ले सकते हैं। ये आपकी विटामिन सी की ज़रूरत को भी पूरा कर देगा। नंबर दो जो बीज आता है जो हमें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए वो है फ्लैक्सीड। फ्लैक्सीड की महिमा शास्त्रों में भी बहुत सारी की गई है। बहुत सारा गूगल कंटेंट आपको अवेलेबल है जो आपको बताता है कि फ्लैक्सीड कितना ज़्यादा इफेक्टिव है आपके हार्मोन्स को बैलेंस करने के लिए, आपके फैट को रिड्यूस करने के लिए और आपकी ओवरऑल बॉडी के मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाने के लिए। फ्लैक्सीड को ऐसे ही नहीं खाना होता है, फ्लैक्सीड का सिरप बना करके पीना होता है। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आने वाले वीडियोस में ऑलरेडी आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप इसका सिरप बनाएंगे, लेकिन मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो भी बनाया हुआ है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं। सो चैनल पे जाएं, फ्लैक्सीड का सिरप Dr manoj das अगर आप डालते हैं तो आपको वो वीडियो बहुत ईजिली मिल जाएगा। इसके अलावा आपको पंपकिन और सनफ्लावर सीड्स भी जरूर अपनी डाइट में शामिल करने चाहिए। इनको अब दिन में कभी भी अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से आधा-आधा चम्मच, एक-एक चम्मच ले सकते हैं। ये आपके शरीर के अंदर जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको बढ़ाने का काम करता है। आपकी स्किन की जो मेलेनोजेनेसिस प्रोसेस है, मतलब जो पिगमेंट बनने की जो प्रक्रिया है उसको डिले करता है और साथ के साथ में ये मदद करता है आपकी स्किन को अंदर से AntiAging प्रॉपर्टीज देने के लिए। जब बीजों की बात कर लेते हैं तो उसके बाद बारी आती है फ्रूट्स की, और जब हम फ्रूट्स की बात करते हैं तो सीजनल फ्रूट हम सब लोग खाते हैं। ऑरेंज मिलता है हमें इस समय पर, इस समय पर हमें चुकंदर मिलता है, एवरीथिंग वी ईट. लेकिन एक चीज जो हम में से बहुत सारे लोग अवॉइड कर देते हैं वो है खजूर। खजूर के अंदर किलेट नाम का एक एंजाइम होता है एंड ये किलेट नाम का एंजाइम आपको मदद करता है आपकी स्किन को anti ageing and brightening effect देने के लिए। तो अगर आप glowing स्किन चाहते हैं तो खजूर को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। लेकिन ये याद रखें कि जब भी आप खजूर खरीदते हैं तो नॉन शुगर्ड खरीदें, क्योंकि बहुत सारे कंपनीज या बहुत सारे ठेलों पर जो हमें मिलता है वो शुगर कोटेड होता है, उसके ऊपर शुगर की कोटिंग की हुई होती है, मीठा बहुत लगेगा, लेकिन कहीं ना कहीं पर वो हमें उतना बेनिफिट नहीं देता जितना खजूर देना चाहिए। तो आपको बहुत अच्छी कंपनीज मिलती हैं जो अच्छे से पैक करके आपको खजूर देती हैं। I think आप बहुत समझदार हैं, आप आराम से जाके मार्केट से ढूंढ लेंगे। नंबर नेक्स्ट जो चीज आपको ध्यान रखनी होती है वो रखनी होती है ड्राई फ्रूट्स और नट्स पर।
ड्राई फ्रूट्स और नट्स की जब हम बात करते हैं तो पहली जो चीज़ जो हमें ज़रूर शामिल करनी चाहिए अपनी डाइट के अंदर वो होता है वॉलनट, मतलब अखरोट। अखरोट के अंदर एचडीएल होता है, मतलब कि गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। ये आपकी बॉडी के अंदर जब जाता है तो ये आपकी बॉडी से जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है उसको हटाता है, जिसकी वजह से आपको मदद मिलती है आपकी स्किन को और ज़्यादा बेहतर बनाने में, आपके हार्ट को भी अच्छा रखता है, आपका जो पूरा का पूरा जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है वो हेल्दी रहता है। सो 2 से 3 अखरोट आप ज़रूर शामिल करें अपनी डाइट के अंदर रोज़ाना, ताकि आपको मदद मिल सके आपको स्किन को हेल्दी बनाने के लिए। इसे आप अपनी सुविधा के हिसाब से कभी भी खा सकते हैं, रात को भिगो करके सुबह भी खा सकते हैं, नाश्ते के समय खाएं, लंच के समय में, कभी भी आप इसे ले सकते हैं। नंबर नेक्स्ट जो आता है वो आता है काली किशमिश, जिसको ब्लैक किशमिश भी कहते हैं। सो, काली किशमिश जो है वो 10 से 12 हमें जरूर खानी चाहिए और खाने के बीच में खानी चाहिए। ऑलरेडी मैंने इस पे वीडियो भी दिया है आपको कि जब भी आप खाना खाते हो तो उस खाने के बीच में, खाने के दौरान आप उन काली किशमिश को खाइए, जिससे कि उसका जो न्यूट्रिशन है वो बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होगा और वो आपको बहुत ज्यादा मदद करता है आपकी स्किन को glowing बनाने में। अगर अब इसके बाद बात करें सब्जियों के बारे में तो आप मटर, चुकंदर एंड गाजर, इन तीनों चीज़ों को ज़रूर शामिल करेंगे। देखो मटर के अंदर मैंने कल भी आपको एक वीडियो दिया था आपके दाग धब्बों को हटाने के लिए, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके चैनल पे देखिए। मटर के अंदर नाइट्रोजन होता है और मटर से ही मैंने वो फेस पैक भी आपको बताया था। सो ये नाइट्रोजन क्या करता है, आपकी स्किन को लाइटनिंग, वाइटनिंग, ब्राइटनिंग इफेक्ट देता है, जिसकी वजह से आपकी जो स्किन होती है वो glowing होने लगती है। इसके बाद आप इस्तेमाल कर सकते हो गाजर। गाजर के अंदर विटामिन ए होता है जो एक नेचुरल AntiAging का काम करता है। आप देखो कि आजकल बहुत फेमस हो रही है रेटिनॉल क्रीम, तो ये आपको बहुत ज्यादा एक नेचुरल रेटिनॉल क्रीम की तरह काम करके देगा। गाजर जरूर खाएंगे और गाजर के साथ चुकंदर जरूर लें, क्योंकि चुकंदर जो है आपके ब्लड को बहुत बेहतर बनाने में, आपके हीमोग्लोबिन को इंक्रीज करने में मदद करता है, जिसकी वजह से आपको हेल्प मिलती है आपकी स्किन को एनहांस करने में भी। सो ये सारी की सारी जो चीज़ें मैंने आपको बताई, इन्हें ज़रूर शामिल कीजिए अपनी डाइट में इन सर्दियों में, और आप देखेंगे कि सर्दियां खत्म होते होते आपके चेहरे पर ग्लो ज़रूर आएगा। इन्हें डेली शामिल करें और अपनी सुविधा के हिसाब से इनका पोर्शन सेट करें। अगर आप 2 गाजर खा सकते हैं खाइए, आप आधा चुकंदर खा सकते हैं खाइए। ये आपको डिसाइड करना है कि आपकी एपिटाइट कितनी है, आपकी भूख कितनी है, आप कितना ले सकते हैं, राइट। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको आज पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो एक लाइक का बटन जरूर दबाएं, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और इंस्पिरेशन मिलता है। और इस वादे के साथ कि आप अपने चेहरे पर मुस्कुराहट बनाए रखेंगे, क्योंकि ये मुस्कुराहट आपके किसी भी होम रेमेडी से ज़्यादा इफेक्टिव है, क्योंकि ये आपके चेहरे पर लाती है इंस्टेंट ग्लो। पॉजिटिव रहें, अच्छा सोचें और अच्छा होते हुए अपनी लाइफ में ज़रूर देखें, ताकि आप अपनी लाइफ को बेहतरी से जी सकें। आपका प्यार इस तरह से मिलता रहेगा, इसी आशा के साथ आपसे अलविदा लेता आपका knowledge friend doctor Manoj. Thank you so much, bye bye, love you all.